मुनिवर, यदि आप मुझसे दान एमम भोज ग्रेंड नहीं करेंगे, तो मेरे सभी खन व्यर्थ हो जाएंगे मुनिश्रेश्ट, मुझसे कोई तुलूटी हुई है, तो बताईए, उस तुलूटी का प्राश्चित करने के लिए मैं प्रसुत हूँ महराश श्री राम, आपने रावन के अत्याचारों से विश्व को मुक्ति दिलाई है, प्रजा का पालन भली भाती कर रहे हैं आपके राम राज्ज में धर्म की जोती चहूँ और आलोकित हो उठी है, किन्तु क्या मुनिवर्थ? क्षमा करें, आपका वनवास समाप्थ हो चुका था, राज्या विशेक भी संपन्न हो चुका था, तब आपके लिए अनिवार्य था कि आप सर्व प्रथम गया तिर्थ जाकर विधी पुर्वक पिंडदान करके अपने पितरों को संतुष्ट करें, किन्तु आपको ये सब स्मर्ण नहीं रहा, ऐसे में आपके द्वारा प्रदद कुछ भी स्विकार करना मेरे लिए ही नहीं, समस्त रिशी मुनियों के लिए भी निशिद्ध है क्षमा करें मुनिवर गया तिर्थ में पिंडदान करने के विशय में प्रभू श्री राम को स्मर्ण था इसलिए प्रभू ने ब्राम्भन भोच आदि से पूर्व, मुझे गया जे जाने के लिए समस्त व्यवस्था करने के लिए आज्या भी दी थी गुरुजी वहाँ जाने के लिए पुछपक विमान भी उपस्तित था किन्तु प्रभू ने सूर्य देव एवं पूर्वजों को वचन भी दिया था गुरुजी कि प्रभू सर्वप्रथम, सुख मैं एवं धर्म मैं राम राज्य की स्थापना करेंगे और अब प्रभू आप सब रिशी मुनियों का आशिरवात प्राप्त करके तीर्थ यातरा पर ही जाने वाले हैं इस संसकार के महत्व से भलीबाती परेचित हूँ ये संसकार तो पूर्वजों का आदर भी है पूर्वजों के आशिरवात से ही वंच फलता फूलता है एक राजा के रूप में इस कारेगो कर सारी प्रजा का मार्ग दर्शन भी करना चाहता हूँ मुनिवर कोई भी थीर थ्यात्रा आप जैसे तबस्वियों के आशिरवात के बिना हल्दाही नहीं हो सकती किसलिए तो इस ब्राह्मन भोज का आयोजन किया गया था अतर्व किसे स्विकार करके हमें आशिरवात दें कि हम पिंडदान एवाम अन्ने पूजाएं समस्त वीतियों एवं विदी विधान का पालन करके संपन करें और हमारी तीर थ्यात्रा सफल हो क्षमा करें राजन आपके धर्म पालन पर मैंने संदेह किया मेरा अशिरवात है आपको कि आपका यह नुष्ठान सफल हो आपके इस विचार को कोई हानी ना पहुचा सके ना कोई बाधा आए और आप अपनी प्रजा के लिए उदाहरन प्रस्तुत कर सके कि अपने पूर्वजों के आशिरवात का क्या महत्व है आपकी तीर थ्यात्रा सफल सुफल एवं सुखद हो राच्छस्रेश्ट निकुम्ब आयोध्या से समचार आया है कि आयोध्या का राजा गया जाने की योजना बना रहा है पिंडदान करेगा वो गया में इस प्रकार वो प्रजा के समक्ष धर्म का उधारन प्रस्तुत करने वाला है पिंडदान दर्म का उधारन नहीं कर पाएगा वो मैं रोकूंगा उसे और पिंडदान अपूर रहे गया तो पूरवचों का होगा अनादर इस प्रकार राम के हाथों अधर्म होगा अधर्मी राजा की प्रजावी अधर्म करने लगेगी और तब अयोध्या में भी राक्षसी सोच के लिए द्वार खुल जाएंगे राम का ये पिंडदान किसी भी इस्थिती में पूरा नहीं होना चाहिए किस सोच विचार में डूबे हो हनुमान नहीं नहीं कुछ विशेश नहीं प्रभू मैं जान गई हूँ हनुमान कोई नवीन विशय होता है तो मेरे पुत्र के मन में जिग्या साएं उमर घुमर करने लगती है है ना हनुमान माता एक माता ही तो है जो अपने पुत्र के मन की बात बिना कहे ही जान लेती है माता मेरा जिग्या सुमन अस्चर्य में है कि ऐसा गया जी में क्या है कि जो भी वहाँ पिंड़दान करते हैं उनके पित्रों को सद्गति प्राप्त हो जाती है माता ऐसा क्या विशेश है गया जी में मैं तुम्हें बताऊंगे हनुमान पूर्वकाल में गयासुर नामक एक महा विक्राल काई दानब था यह असर होकर भी गड़ा ही धर्मात्मा था वो श्रीहरी विश्णुदेव को प्रसंद करने के लिए भीशान तप कर नहां था ऊम्हा विश्णू शंखाया मम सर्व मनोवांचित थ्खल प्रदाना गुरू कुरू स्वाह शनय शनय उसके तब का तेज इतना बढ़दा गया कि उसके दर्शन मात्र से ही मनुश्य को मोग्ष की प्राप्ति होने लिए अभ़ोपनो और सब्सक्राइब और फल्स्वरी संसार में एक विचित्र प्रकार से पापाचार भढ़े अनुश्री यत्र तत्र असीम पाप करती और गयासुर के दर्शन करके मोख्ष को प्राप्त कर लेते पाप कर्मियों को मोख्ष की प्राप्ती यह अनुचित है इस प्रकार तो पाप और बढ़ जाएगा यह कैसी विडम बना है पापियों को दंड मिलना चाहिए मोख्ष नहीं पाप जैसा सब अनुमान लगा रहे थे वही हुआ पाप में व्रधी होने लगी संसार में दान पूनिय यग्यादी कारिय बंध हो गया जिस्त देर्ताओं की शक्ती शीन पढ़ने लगी सबको सहष्ता से मोख्ष की प्राप्ती होने से त्वर्ग लोग तप लोग और ब्रम्भ लोग आज संतुलिक वोग है तद संसार को आज संतुलन से बचाने के लिए स्वायम ब्रम्भ देव को अना पड़ा ओम नमः विष्णु शंखाया ममसर्व मनो वांचित फल प्रदाना गुरु गुरु स्वाहा गयासुर्य जगतपिता ब्रम्भ देव प्रणाम जगतपिता तुम्हारा कल्यान हो गयासुर्य परन्तु जगतपिता आप मैं तो विष्णु दे को प्रसंद करने वाले मंत्रों का जाब कर रहा था और मुझे ये भी ग्याद है कि तुम मुझे कोई वर्दान भी नहीं मांगोगे अधे तुम ऐसा करो कि मुझे ही एक वर्दान दे दो प्रभू यदि आप मुझे इस योग्य समझते हैं तो जो चाहिए मांग लीजिए तपस्या में बैठा हुआ तपस्वी कभी भी किसी को कुछ भी देने से मना नहीं करता तपागनी से पवित्र हुई तुमारी इस दे पर बैठ कर मैं यग्य करना चाहता माता सबको वर्दान देने वाले ब्रह्मदेव जी स्वयम ही वर्दान मांगने लगे जगत कल्यान के लिए इश्वर को सब करना पड़ता है पुत्र कयासुन ने इससे अपना सौभाग्य मानकर ब्रह्मदेव को इसके लिए अनुमती दी दे वो स्वयम प्रित्वी पर लेट गे और उसकी विशालकाई देहे के नीचे पाच पोश्का शेत्र आ गया प्रभु ब्रह्मदेव उसकी विशालकाई देहे पर बैट कर यग्य करने लगे सर्वे भवन्तु सुखिन सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्रान पश्यन्तु माकश्चित दुख भाग भवेत ओम्ध्यो शांतिरंतरिक्षम शांति रित्वी शांतिरापह शांतिरोषधय शांतिः वनस्पतय शांतिर विश्वे देवा शांतिर ब्रह्मा शांतिः सर्वं शांतिः शांतिरेव शांतिः सामा शांतिरेधि ओम्शांतिः शांतिः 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 शांत ब्रम्भा जी के नीचे लेटे रहने के कारण पापियों को गयासुर के दर्शन होने बंद हो गया। किन्तु एक समय ऐसा भी आया। जब ब्रम्भा जी का यग्य पूर्ण होने को था। देवताव को ये भैक सताने लगा। यग्य के पश्चात कयासुर पुना तफस्ता करने के लिए बैठ जाएगा। तब तो पुना पूर्व के जैसे हिस्थिती हो जाती। श्रिष्टी पुना आसंतुलित होने लगती। हाँ पुत। इसलिए यग्य पूर्ण होते ही गयासुर को उठने से रोखने के लिए सभी देवताव उसके विविन अंगों पर खड़े होते। ये देवताओं को क्या हो गया। क्यों कर रहा है ऐसा। किन्तु संपून शक्ति का प्रयोग करके भी महावली गयासुर को रोख पाना। उन देवताओं के वश्ते बाहर हो रात। तो भैभी देवताओं ने श्रीहरी विष्णुदेव की गुहार लगाए। और अन्तत जगत कल्यान के लिए स्वयम विष्णुदेव की आना पड़ा। प्रभू, आपकी चरणयों का रज पाकर… आपके भग्त गयासुर का जीवन धन्य हो गया प्रभू। मेरे स्वभाग्य में व्रिद्धी करते हुए इसी प्रकार अपने चरणों के नीचे रहने दीजे प्रभू। उत्तम भग्त गयासुर। तुम्हारी इच्छा अवश्य पून होगी। इसके लिए तुम्हें प्रित्वी में समाना होगा। इस संपून क्षेतर में मेरे चरण अप्रित्यक्ष रूप से स्थित रहेंगे। और यहां की प्रित्वी के नीचे तुम स्थित रहोगे। इस प्रकार तुम्हारी इच्छा पून हो जाएगी। एवं अपने बापों का प्राश्चित ना करके तुम्हारे दर्शन मात्र से ही मोक्ष प्राप्त करने वाले मनुश्य अब ऐसा नहीं कर सकेगे। जैसी आपके आग्या प्रभूर। गया सो, मेरा वर्दान है तुम्हें। प्रित्वी में समाने के पश्चात भी तुम्हें आहार प्राप्त होता रहेगा। तुम्हारी देख के ऊपर के इस क्षेत्र को तुम्हारे नाम से ही गया जी तीर्थ रूप में जाना जाएगा। जो भी यहां आपने पूर्वजों को पिंड़ दान करेगा। उसके पित्त्री ही नहीं वो स्वयम भी सग्रती का आधिकारी हो जाएगा। मेरी चपूर्ण करके आपने मुझे क्रितार्थ कर दिया प्रभू। आप स्वयम ही मुझे प्रित्वी में स्थिट कर दीजिये। अवश्य गया सुदूदू। वाह। तब तो प्रभू विश्रुदेव की उस लीला स्थली पर जाना तो अत्यांत सवभाग्य की बाद होगी। कर दो हनुआ। कि मार्ग में काशी नगरी भी पड़ती है। पुतर राम, हमें काशी मेरुकर गंगा पुजा वर्ष्य करनी चाहिए। जो आग्या गुरुदेव। आप उश्पक विमान पर आरुड होकर अपना स्थान गरन कीचे। सर्वपथम हम काशी ही जाएंगे। तो इनका बिर्थम पड़ाओ है काशी, बुचित है। हम अपना कारिय काशी से ही प्रारंब करेंगे। काशी नगरी शिव के बारे। राम चंद्र सिया संग पधारे। मा गंगा पूजन के लाई। जान की मईया खाल सजाई। माता, मैं भी आपके साथ दीपक बनाता हूँ। भरत लखन शत्रूख साहाए। देखी देखी कपिहर साए। मुझे आसपास किसी के होने का आभास हो रहा है। मेरे प्रभु श्री राम का परिवार सब एक साथ गंगा पूजन हितु आगे बढ़ रहे हैं। कैसा मनोहारी द्रिश्य है ये। इन पे किसी की कुद्रिश्टी ना पड़े। कुछ तो हल्चल हो रही है। तो धर्म कार्य में बाधा डालने के लिए अधर्मी भी आ गया है। मेरी पूजा से अधिक महत्व पूर्ण है। मेरे प्रभु की पूजा पूर्ण होना। ये मायावी कोई बाधा डाले। उसके पूर्व ही मुझे से रोकना होगा। ये मायावी कोई पूर्ण है। देवी सुलेश्वरि भगवति गंगेत्रिभुवन तारिनी तरल तरंगे। शंकर मोलि विहारिणी विमले मम्मति रास्ताम तवपद कमले। हरिपद पाधि तरंगिणी गंगे हिम विदुमुक्त धवल तरंगे। दूरी कुरुमम दुश्कृति भारं। कुरुकृपिया भवसागर पारं। तव जलममलम येन निपीतं। परमपदम खलु तेनि ग्रिहीतं। मातर गंगे त्वैयो भक्तह। किलतं दृष्टुम्नायम शक्तह। परमपदम पारं। तव एच्डी भीजार効 मतलता सोट अछुटप्ट। परमपदमम्नाद परमपदम्नाद भारं। झाल झाल कोई तो अधर्मी है जो हमारे प्रभू की पूजा में विग्णन डालना चाहता है इससे पूर्व की वो हमारे प्रभू की पूजा में कोई अनिष्ट करे मुझे शेग्र अतेशेग्र उसके बारे में ग्याद कर उसको रोकना होगा विधी पूर्वक किये गए शाद और पिंडदान से जो शक्ति हमारे पूर्वजों को मिलती है वही शक्ति वो आशिरवात के रूप में हमें लोटाते हैं